हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। तो चलिए बच्चों, आज महात्मा गांधी के विषय में पढ़ते हैं। एक महान नेता और हमारे राष्ट्रपिता। तो हमारे पाठ इसी से संबंधित है और हमारे पाठ का नाम है जब मैं पढ़ता था। बच्चों, पाठ में आगे बढ़ने से पहले पाठ का संक्षिप्त परिचय ले लेते हैं। बच्चों, इस पाठ में महात्मा गांधी की आत्मकथा का एक अंश दिया गया है, जिसमें उनकी बचपन की आदतों और सीखने की भावना की झलक मिलती है। तो आइए सबसे पहले पाठ में आने वाले कठिन शब्द जान दें। वे शब्द है सत्यप्रिय, संकोची, बाइस्कोप, स्वप्न, अपूर्ण, छात्रवृत्तियां, अरुचि और विघ्न। अब इन शब्दों को हम एक एक करके पाठ में पढ़ेंगे और उनके अर्थों को भी समझेंगे। तो चलिए पाठ को आरंभ करते हैं। मेरे पिताजी श्री करमचंद गांधी राजकोट के दीवान थे। वह सत्यप्रिय, सत्यप्रिय यानी कि जो सच में विश्वास करता है। वे सत्यप्रिय, साहसी और उदार व्यक्ति थे। वह सदा न्याय करते थे। मेरी माताजी का स्वभाव बहुत अच्छा था। वह धार्मिक विचारों की महिला थी। वह पूजा पाठ किए बिना भोजन नहीं करती थी। 2 अक्टूबर सन अठारह को पोरबंदर में मेरा जन्म हुआ। पोरबंदर से पिताजी जब राजकोट आए तब मेरी उम्र सात वर्ष की रही होगी। प्राथमिक पाठशाला से मैं उच्च प्राथमिक स्कूल में और वहाँ से हाई स्कूल में गया। मुझे ये याद नहीं है कि मैंने कभी भी किसी शिक्षक या किसी लड़के से झूठ बोला हो। मैं बहुत संकोची था। संकोची अर्थात संकोच करता था किसी से कोई बात बोलने में। एक बार पिताजी श्रवण पितृभक्त नामक पुस्तक खरीद लाए। मैंने उसे बड़े शौक से पढ़ा। उन्हीं दिनों बाइस्कोप में तस्वीर दिखाने वाले लोग आया करते थे। तभी मैंने श्रवण कुमार द्वारा अपने अंधे माता पिता को भंगी में बिठाकर ले जाने वाला एक चित्र भी देखा। बच्चों, भंगी होता है कावड़, दोनों तरफ कावड़ लगी होती है। ये चित्र उन्होंने देखा कि श्रवण कुमार अपने अंधे माता पिता को भंगी में बिठाकर ले जा रहे हैं। इस पुस्तक की बातों का मेरे हृदय पर बहुत अधिक प्रभाव पड़ा। मैंने मन ही मन तय किया कि मैं भी श्रवण कुमार की तरह ही बनूंगा। मैंने सत्यवादी राजा हरिश्चंद्र का नाटक भी देखा था। उसे देखने की इच्छा बार बार होती। हरिश्चंद्र के स्वप्न आते, स्वप्न यानी कि सपने। बार बार मेरे मन में यह बात आती कि सभी हरिश्चंद्र की तरह सत्यवादी क्यों नहीं बनते या क्यों ना बने। सत्यवादी का अर्थ होता है बच्चों जो सच में विश्वास करता है।
यही बात मेरे मन में बैठ गई कि चाहे हरिश्चंद्र की भांति कष्ट ही क्यों ना उठाना पड़े, पर मैं सत्य को कभी नहीं छोड़ूँगा। अर्थात उनके मन में बात बैठ गई कि चाहे कष्ट उठाना पड़े, लेकिन मैं सत्य का मार्ग कभी भी नहीं छोड़ूँगा। मैंने पुस्तकों में पढ़ा था कि खुली हवा में घूमना स्वास्थ्य के लिए लाभकारी होता है। यह बात मुझे बहुत अच्छी लगी और तभी से मैंने सैर करने की आदत डाल ली। इससे मेरा शरीर मजबूत हो गया। बच्चों, ये आप भी जानते होंगे अच्छे थे और नहीं जानते तो आज से आप भी सैर करना शुरू कर दीजिए। इससे स्वास्थ्य बेहद अच्छा लगता है और पढ़ाई में भी बहुत अच्छा मन लगता है। एक भूल की सज़ा मैं आज तक पा रहा हूँ। पढ़ाई में अक्षर अच्छे होने की ज़रूरत नहीं। यह गलत विचार मेरे मन में इंग्लैंड जाने तक रहा। अर्थात कई बच्चे सोचते हैं कि लिखाई अच्छी नहीं है तो भी चलेगा, लेकिन लिखाई होना बेहद आवश्यक है अच्छी। आगे चलकर दूसरों के मोती जैसे अक्षर देखकर मैं बहुत पछताया। मैंने देखा कि अक्षर बुरे होना अपूर्ण शिक्षा की निशानी है। अपूर्ण यानी कि जो पूरी नहीं है। अर्थात आपकी बुरी हैंडराइटिंग से साबित होता है कि आपने अच्छी शिक्षा नहीं ली। शिक्षा पूरी तभी मानी जाती है जब उस पर आपकी हैंडराइटिंग भी अच्छी शामिल हो। बाद में मैंने अपने अक्षर सुधारने का बहुत प्रयत्न किया, प्रयत्न यानी कि कोशिश किया, किंतु पके घड़े पर कहीं मिट्टी चढ़ सकती है। सुलेख शिक्षा का ज़रूरी अंग है, उसके लिए चित्रकला सीखनी चाहिए। बालक जब चित्रकला सीखकर चित्र बनाना सीख जाता है, तब यदि अक्षर लिखना सीखे तो उसके अक्षर मोती जैसे हो जाते। अपने आचरण की तरफ मैं बहुत ध्यान देता था। इसमें यदि कोई भूल हो जाती तो मेरी आंखों में आंसू भर जाते। मेरे हाथों कोई ऐसा काम हो जिसके लिए शिक्षक मुझे दंड दे, यह मेरे लिए असह्य था। असह्य यानी कि सहन ना करने योग्य। मुझे याद है कि एक बार मुझे मार खानी पड़ी थी। मुझे मार का दुख नहीं था, पर मैं दंड का पात्र बना, इस बात का दुख था। ये बात पहली या दूसरी कक्षा की है। जब मैं केवल तेरह साल का था, तभी मेरा विवाह कस्तूरबा के साथ हो गया, मगर मेरी पढ़ाई चलती रही। पांचवी और छठी कक्षा में तो मुझे छात्रवृत्तियां भी मिली, यानी कि वजीफे। बच्चों, छात्रवृत्तियों का अर्थ होता है वजीफे, यानी कि जो बच्चा बहुत होनहार होता है उसको छात्रवृत्ति मिलती है, उसमें उसको इनाम दिया जाता है या उसकी फीस माफ़ करके कुछ इस तरह की कार्रवाई की जाती है। दूसरी बात सातवीं कक्षा की है। उस समय हेडमास्टर कड़ा अनुशासन रखते थे, फिर भी वह विद्यार्थियों के लिए प्रिय थे। वह स्वयं ठीक काम करते और दूसरों से भी ठीक काम लेते थे। वह पढ़ाते भी अच्छा थे। उन्होंने ऊपर की कक्षाओं के लिए व्यायाम और क्रिकेट अनिवार्य कर दिए थे। अनिवार्य यानी के लिए सबके लिए ज़रूरी कर दिए थे।
मेरा मन इनमें ना लगता था। अनिवार्य होने से पहले मैं कभी व्यायाम करने, क्रिकेट या फुटबॉल खेलने गया ही नहीं था। वहाँ ना जाने में मेरा संकोची स्वभाव भी एक कारण था, अर्थात मैं सबसे जल्दी से घुलता मिलता नहीं था, इस कारण मेरा वहाँ जाने का मन भी नहीं करता था। अब मैं देखता हूँ कि व्यायाम के प्रति यह अरुचि मेरी गलती थी, अर्थात उसमें मेरी रुचि ना लेना, अर्थात व्यायाम में रुचि लेनी चाहिए। उस समय मेरे मन में यह गलत विचार घर कर गया था कि व्यायाम का शिक्षा के साथ कोई संबंध नहीं है। बाद में मैंने समझा कि पढ़ने के साथ साथ व्यायाम करना भी बहुत आवश्यक है। मेरे संस्कृत शिक्षक काम लेने में बड़े सख्त थे, फारसी के शिक्षक नरम थे। प्रायः विद्यार्थी आपस में बातें करते रहते थे कि फारसी बड़ी सरल है। विद्यार्थियों की बात सुनकर मेरा मन भी फारसी सीखने को हुआ और मैं एक दिन फारसी की कक्षा में जा बैठा। ये देखकर संस्कृत के शिक्षक ने मुझे बुलाया और समझाया, तुम्हें संस्कृत सीखने में कोई कठिनाई हो तो मुझे बताओ, देखो हिम्मत ना हारो, तुम फिर से मेरी कक्षा में आकर बैठो। मैं उन शिक्षक के प्रेम के कारण इनकार ना कर सका। मैं आज भी उनका आभार मानता हूँ, क्योंकि आगे चलकर मैंने पाया कि संस्कृत के ज्ञान के बिना जीवन अधूरा है, क्योंकि हमारी प्राचीन भाषा है। व्यायाम में अरुचि का दूसरा कारण था पिताजी की सेवा करने की तीव्र इच्छा, यानी कि बहुत प्रबल इच्छा थी मेरे अंदर कि मैं पिताजी की सेवा करूं। स्कूल बंद होते ही तुरंत घर जाकर उनकी सेवा में लग जाता था। अब व्यायाम अनिवार्य होने से इस सेवा में विघ्न पड़ने लगा। मैंने पिताजी की सेवा के लिए व्यायाम से छुटकारा पाने का प्रार्थना पत्र दिया, पर हेडमास्टर साहब कब छोड़ने वाले थे। एक दिन शनिवार को स्कूल सवेरे का था, शाम को चार बजे व्यायाम के लिए जाना था। मेरे पास घड़ी ना थी, आकाश में बादल थे, इससे समय का पता ना चला। बादलों से धोखा खा गया। जब पहुंचता तो सभी जा चुके थे। दूसरे दिन मुझसे कारण पूछा गया। मैंने जो बात दी बताई थी उन्होंने उसे नहीं माना। मुझे दंड भुगतना पड़ा। मैं झूठा बना, मुझे भारी दुख हुआ। मैं झूठा नहीं हूँ, ये कैसे सिद्ध करूँ? कोई उपाय ना था। मैं मन मारकर रह गया, रोया। बाद में समझा कि सच बोलने वाले को भी असावधान नहीं रहना चाहिए, अर्थात लापरवाह नहीं रहना चाहिए। अर्थात इससे मैंने ये सीखा कि आप अगर सच भी बोल रहे हैं तो वो भी सावधानी के साथ बोलना चाहिए। तो बच्चों, ये कहानी या ये पाठ जो है वो मोहनदास करमचंद गांधी द्वारा लिखा गया है। ये उनके जीवन के कुछ अंशों को इसमें रखा गया है और आपको समझाया गया है इसमें कि कैसे आपको अपने लेखन पर ध्यान देना है, व्यायाम को अपनी दिनचर्या का हिस्सा बनाना है। इससे आपका शरीर स्वस्थ रहेगा और आप अच्छे से पढ़ लिख सकेंगे। अब इस पाठ का अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।